शपानिता अनुभा मुझारे ने कांग्रेस का थामादामन प्रदेश कांग्रेस अद्ध्यक्च कमलनाथ ने भूपाल कांग्रेस कार्याले में कांग्रेस का घम चपना कर शपानिता व पूरू नगरपाली का अद्ध्यक्च अनुभा मुझारे व बीटा शांतानों मुझारे को कांग्रेस की सदर सिता दिग्वजेसी सुरेश पचोरी व व विदाय खिना कावरे की मौजूथी में दिलाए गई बता दे कि पूरू में कमलना से मुलाखत तर कांग्रेस में प्रवेस के लिए हामी भरी थी तवी से जीले की राजलिती सियासत में हल चल चल रहे थी जहां अब कांग्रेस का मा और बेटे दामन थामे हैं जैसे बालाखाट जिले में कांग्रेस के लिए खुसी की लहरा है जिसके बाद अब बालाखाट जिले का सियासी पारा चड़ा हुआ है आपको बता दे कि किरनापूर विदानसभा चेतर से पहली बार चुनावी रन में आई सपा प्रत्यासी के तोर पर अनुबामुजारे नेशन 1993 में चुनाव लड़ा उसके बाद 1999 में 2000 में चुनाव लड़ा वर्स 2003 में चुनाव बालाखाट विदानसभा से लड़ा 2008 में, 2013 में और 2018 में बालाखाट विदानसभा से ही चुनाव लड़े हैं इसी तरह से बालाखाट सीट पर उनके चुनाव लड़ने से कांग्रेस को बड़ा नुकसान ही उठाना पड़ा है वहीं लोगसवा चुनाव में भी उन्होंने सन 1999 और 2014 में चुनाव लड़ा जबकि नगरपाली का बालाखाट में उन्होंने चार चुनाव लड़े हैं जिसमें 2004, 2004, 2008 में वह चुनाव जीते और 2014 में उन्हें पराजेगा थामना करना पड़ा था इसी तरह उनका पूरा राजनिती की यातरा संगर्श पूर्ण रही है जिरे की महला राजनिती में उनका पहचान एक प्रकरवक्ता के रूप में की जाती है इसमें कोई संदे नहीं कि उनकी इस राजनिती को पलगदी के पीछे पूरू शांसादियों पूरू विधाय कंकर मुंजारे का प्रभावशाली विक्तित्व की महतपूर्ण भूमिका है लोध्य समाज के महला राजनिती में स्रीमती अनुभा मुंजारे का इस्तान प्रतम करम पर आता है प्रदान मंतिर राजी बूदी का आप दूदी की रहेगी पार्टी को और पार्टी की सोच को आगे बढ़ा रहेगी वहें 21 मई को भुपाल में आयोजित पूरू प्रदान मंतिर राजी बूदी की पुन्यति थी कारक्रम में भुपाल पहुची अनुबा मुझारे ने कांग्रेस में सामिल होने के बाद कहा कि भले ही पूरू प्रदान मंतिर राजी बूदी को हमसे बिच्ड़े हुए 32 साल हो लेकिन आज भी उनकी विचारधारा प्रासंगीक है उन्होंने राजी बूदी को सद्धान जली अर्पीत करते विए कहा कि वह हमेशा से ही कांग्रेस विचारधारा से जुड़ी रही है कांग्रेस के साथ जन जन की आवाज को सड़क से लेकर सदन तक पहुचाने का वकाम करेंगी यहां उन्होंने जब तक सूरच चांद रहेगा कांग्रेस तीरा नाम रहेगा जब तक सूरच चांद रहेगा राजीव जी का नाम रहेगा कभी ना रादिया मुझे आपने मंच दिया सम्मान दिया अब्द बोलने का उसर प्रदान किया आरदी का भार्वेक करती हूं धन्नवाद देती हूं और बस इतना ही कहना चाहती हूं कि मैं कॉंग्रेस की विचारधारा से जुड़ी हुई हूं और जन जन तक पहुचाने के लिए सड़क से लेके सदन तक आपकी आवाज बनने की म मैं पूरी कोशिश करूंगी बहुत बहुत धन्नवाद जै हिल जै भारत आप देख रहे हैं वालग हट खबर बर